नमस्ते, मैं कांधिवले से त्रिलोग सावन बात कर रहू मैं सेंट फ्रांसेस इंस्सिट आफ टेक्नलोजी का स्टूटेंट हूँ जैसे हम लोग को पाता है कि कोरोना वारत जैसे जैसे फेल रहा है वैसे पेशन की संक्या बरती जा रही है और कुछ सेरेस पेशन को हम लोग को वेंटिलेटर पर लखने की ज़रोत परती है जो मार्केट में वेंटिलेटर की कॉस्ट है वो 10,000 से चालो हो जाते है तो एक लाग स्टक है जो नॉर्मल परसान है वो एफोर्ड ने कर पाता और उसका सोलेशन निकालने के लिए हम लोग ने सोचा कि एक एसी मशिन बना जो कोई भी एफोर्ड कर पाए और सबसे पहली बात पोर्टे भलो तो हम लोग ने एक नवीन टेकनलोजी की उपर एक सिस्टिम बनाई जो आप देख सकते हैं हम लोग का जो वेंटीलेटर है अपने पाम में बेट जाता है ये वेंटीलेटर फुल्ली आडवांस है इसके हम लोग ने इंट्रेलेक्शल राइट सेज़व कर चुके है ये मशिन की खासेत इसी कि ये मशिन की उपर हम लोग 6 पेशन को चला सकते है ये मशिन फुली हैं हम लोग कोई भी परसन है विदाव टेकनिकल नॉलज भी ये मशिन को हैंडल कर सकते है दूसरी बात ये मशिन की उपर like हम लोग ने जो computer system use की है उसके पर हम लोग 6 patient को चला सकते तो एक machine के उपर हम लोग 6 patient चला रहे तो हम लोग का manufacturing cost और कम हो जाता है यह जो machine हम लोग ने बनाई है वो 250 रूपिस में हम लोग ने बनाई थी यह machine बनाने के वक हम लोग का area में सब lockdown था तो सब shop close थे तो घर में जो भी material हम लोग को मिले यह material use करके हम लोग ने machine बना दी यह machine बनाने के लिए हम लोग को सिफ 8 घंटे का time लगा था overnight हम लोग ने machine बना दी इसके machine के specification अगर हम लोग देख लिए तो अगर हम लोग ने actual parts use के लाग हम लोग inline tube रहती है प्रेशर गेज रहती है अगर हम लोग ने यह use की तो फुली scalable हम लोग फुली implement कर सकते हैं इसके हम लोग ने जो टेकनिकल technician से doctor से उनसे हम लोग ने बात किया था उन लोग को हमने machine दिखाया था और उन लोग ने यह machine के लिए okay दिया अगर हम लोग ने इसका production की या like product scale पर लेके गए तो यह machine हम लोग fully implement कर सकते हैं यह machine बनने के मेरे team ने बहुत help की थी यह machine का अगर खासेत देखोगे तो यह machine को